हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू नवजिवन चिल्रन अकैडमी ओनलाइन क्लासे और यूट्यूब चैनल इस नवजिवन घटसाना तो प्रीविएस वीडियो में हमने क्लास सेवन्थ की एक्सराइज फॉर्थ को स्टार्ट किया था जो एक्सराइज का नेम है सिंपल एक्व कंपलीट किया था मैंने बेसिक से आपको इसको सोल करना एक्स्प्लें किया था कि कैसे हम इसको सोल करेंगे exercise 4.1 और 4.2 को वहाँ हमने complete कर लिया था part 1 की वीडियो है वो आज की ये वीडियो part 2 की वीडियो है जिसमें आज हम exercise 4.3 और 4.4 को complete करेंगे exercise 4.3 और 4.4 बिलकुल exercise 4.1 और 2 की तरह ही है ज्यादा difference नहीं है एक question के यहाँ लगबग 6-7 parts है मैं आपको 2-3 parts solve कराऊंगा बाकी आपके लिए क्या रहेगा homework रहेगा तो बाकी के questions को आप जरूर self solve करें अगर आपके पास book नहीं है तो हमने इन pages को ये जो book की exercise है इसे PDF form में हमारे telegram channel 9.95 पर provide करवा दिया है आप वहाँ से इन questions को access कर सकते हैं तो आज की वीडियो class 7th exercise 4 simple equation exercise 4.3 हम याँ start कर रहे है first question मैं read कर देता हूँ solve the following equations तो हमें following equations को solve करना है A से J तक ये equations है मैं 3 parts इसके solve करूँगा बाकी के parts आप self solve करेंगे आपके लिए वो homework रहेगा चलिए start करते हैं students question number first का A part हम यहाँ solve करते हैं 2y plus 5 by 2 is equal to 37 by 2 ये question अपने आप में एक important question है क्योंकि अक्सर बच्चे इस तरह की situation को solve करने के लिए बहुत सी गलतियां करते हैं और मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो में इसको basic से समझे और इन गलतियों को ने दोराएं सबसे पहली गलति में आपको बताते हैं बच्चे क्या करते हैं बच्चे करते हैं देखते हैं ये 2 divide में है इसको direct इधर multiply में ले जाते हैं ऐसा नहीं करना है इस 2 का अभी इसके साथ भी relation है क्योंकि यहाँ plus का symbol है जब तक इसके साथ इसका कोई relation सोल नहीं हो दाता तब तक हम इसे cross multiplication नहीं करेंगे ये बात clear है ये बात आपको most importantly ध्यान में रखनी है आप direct इसको cross multiply नहीं करेंगे जब तक ये plus या minus में यहाँ है हाँ अगर ये यहाँ multiply में है तो आप इसको यहाँ cross multiply कर सकते हैं लेकिन इस condition में ये plus में है पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है दूसरा very basic concept है जो हमने exercise 4.1 में किया था कि आप variable को एक तरफ रखें और constants को दूसरी तरफ ले जाए constants मतलब जिनकी value defined है जैसे 5 by 2 की value 2.5 होती है यानि इसका half तो ये fix है इन सब को एक तरफ रखें और variable को जितना हो सके एक तरफ रखें तो हम यहाँ transposition method को use करेंगे transposition method सर ये transposition method क्या होता है तो मैं आपको अग्रेडी बता चुका हूँ ये part 2 की वीडियो है जिनोंने part 1 की वीडियो को अभी तक नहीं देखा है वो जाकर part 1 की वीडियो देखें आपको सब समझ आ जाएगा तो transposition method के coding सबसे पहले ये plus का जो 5 by 2 है इसको हम इधर लेकर जाएंगे तो ये हो जाएगा minus का 5 by 2 बाकी किसी चीज में कोई change नहीं करना है 2 by as a tease रखना है equal equal है 37 by 2 37 by 2 है only ये plus 5 by 2 उदर जाकर किसका हो गया minus का सर अब क्या करना है अब इसको कैसे solve करेंगे तो इसके लिए ये fraction form में minus आ गया और fraction form में fraction का मतलब उपर numerator है नीचे denominator है numerator है denominator है इसको minus कैसे करेंगे इसमें भी बच्चे गलती करते है बच्चे करते है उपर वाले को उपर से minus कर देते है नीचे वाले को नीचे से minus कर देते है ऐसा नहीं करना है fraction को solve करने के लिए सिर्फ एक ही method हमारे पास है और वो है LCM least common factor सर ये LCM क्या होता है तो मैं आपको समझा देता हूं जब भी fractions को solve करते है तो हम जो denominator होता है नीचे वाले पार्ट को denominator बोलते है उसका LCM लेते है 2 और 2 का LCM अब ये मापको नहीं बताऊंगा कैसे solve करते है LCM को आप अल्रेडी एक chapter में करके आ चुके है 2 और 2 का LCM 2 ही होता है तो यहाँ हम LCM लेंगे इनका 2 अब क्या करेंगे इस 2 का इस 2 में divide करेंगे 2 का 2 में divide क्या 1 जो 1 आया है उसको उपर वाले पार्ट से multiply करेंगे 37 आप ये नहीं कहेंगे कि सर 2 और 2 था तो आपने 2 लिखा नहीं मैंने 2 और 2 का LCM लेकर में रखेंगे आप अगेन इस 2 का इस 2 में divide क्या 1 1 को 5 से multiply क्या 5 बीच में symbol चल रहा है minus का इस तरह आप इसको solve करेंगे 2y 2y रहेगा जब तक ये completely solve नहीं हो जाता इसको ऐसे ही चलता रखना है 37 minus 5 32 divide by 2 32 को 2 से divide करेंगे तो ये आएगा 16 अब आप 4.1 की तरह है simple form में हम इसे बना दिया है हमने ये 2y multiply में है सर ये multiply में क्यों है तो जल्दी से जाकर part 1 की वीडियो देखे आपको समझ आ जाएगा 2y के multiply में है इधर जाकर ये divide में हो जाएगा 16 by 2 is equal to 8 तो y is equal to 8 हमारा क्या आगया answer आगया ये ही हमें find out करना clear है आप ध्यान से इस question को देखे repeat कर करके इस वीडियो को देखे और समझे कि कि किस method से किस तरीके से हम question को solve कर रहे हैं चलिए एक और part कर लेते हैं इसका हम कर लेते हैं G part कर लेते हैं exercise 4.3 का question first का G part हम यहां solve कर लेते हैं G part हमें बोल रहा है 7M plus 19 by 2 is equal to 13 सर ये तो अभी आपने बताया ही है simple है हम कर लेंगे तो क्या करेंगे सबसे पहले variable को एक तरफ रखेंगे constant को दूसरी तरफ करेंगे ये complete term constant है इसको हम उदर ले जाएंगे transposition method transposition मतलब जगय को change कर रहे है 7M ऐसे का ऐसा है 13 ऐसे का ऐसा है 19 by 2 जो plus का है इदर जाकर किसका हो जाएगा minus का हो जाएगा सर अब क्या करना है तो एक fraction है एक number है कभी भी fraction और number को solve करते हैं तो भी LCM से ही solve करना पड़ेगा सर उसमें तो इसके नीचे कुछ था यहां कुछ नहीं है तो जिसका कोई नहीं है उसका मालिक एक जिसका कोई नहीं है उसका मालिक एक 13 के अपोन में कुछ नहीं है हम 1 let कर लेंगे अब 1 और 2 का हम यहां क्या करेंगे LCM करेंगे 1 और 2 का LCM आता है 2 सरी ये LCM कैसे होता है तो इसके लिए already एक chapter आप कर चुके है उसे आप करें LCM से related chapter तो आपको ये समझ आएगा अब वही process 1 का 2 में divide किया 2 2 को 13 से multiply किया 26 इस process को समझ दा बहुत जुरूरी है LCM लेने के बाद इस 1 का 2 में divide करेंगे अंसर आता है 2 इस 2 को 13 से multiply करेंगे अंसर आता है 26 symbol बीच में minus का चल रहा है again 2 का 2 में divide करेंगे 1, 1 को 19 से multiply करेंगे 19 सरी तो बिल्कुल simple है हमें समझ आ गया है हम कर लेंगे आप tension मत लें ठीक है मैं tension नहीं लेता अच्छी बात है आप इसे कर लेंगे 26 minus 19 तो ये आएगा 26 में से हमें यहाँ 19 minus करना है 7 by 2 ये क्या आएगा 7 by 2 अब इसको divide करने की बजाए आप direct एक चीज कर सकते हैं आप इस 7 को जो multiply में है इसको यहाँ divide में लेकर आए 7 divide by ये 2 already है एक 7 ये ओर आगया तो इसे 27 नहीं बनाना है क्योंकि ये 2 है ये 7 है बीच में symbol लग जाएगा multiply का जब इस तरह की situation आती है तो हम यहाँ multiply का symbol use करते हैं अब 7 से 7 cancel उपर कुछ नहीं बचा again जिसका कोई नहीं उसका मालिक एक तो हमारा answer आजाएगा m is equal to 1 by 2 ये हमारा क्या आगया answer सर ये तो बिलकुल simple है हम इस तरह इसे कर लेंगे अच्छी बात है आप इसे कर लेते हैं तो ये very basic method है इन questions को solve करने के लिए तो उमीद है question first के remaining parts बिलकुल इसी तरह आप solve करेंगे ये चीज़ें अगर आपने सीख ली तो आपको class 8, 9, 10, 11, 12 में कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी मेरे सामने बहुत से student आते हैं मैं पिछले 3 से 4 सालों से teaching line में हूँ और मुझे पता है ये गलतियां होती है मैंने बहुत से student देखे हैं मैंने एक student को बोला माइनस 10 लिख उसने इस तरह माइनस 10 को लिखा तो ये गलतियां इसलिए होती है क्योंकि हम हमारे basics की जो classes है जो 7th, 8th class है उसमें हम ध्यान नहीं देते हैं तो इन चीज़ों को समझना आप start कर दें ये चीज़ आपने समझ लई भविश्य में कहीं भी कोई गड़बड नहीं होगी चलिए next question की ओर चलते है question number 2 इसके भी 5 part है 2 part हम solve करते है a part को solve करते है question आपका है 2 bracket x plus 4 bracket close is equal to 12 sir ये bracket क्या है ये तो हमने पहली बार देखा है क्या होता है ये इसको कैसे करेंगे तो कुछ नहीं होता bracket का मतलब है ये जो 2 है इस 2 पर x का भी पूरा अधिकार है और 4 का भी पूरा अधिकार है bracket ये बता रहा है कि इस 2 को x से भी multiply करना है इस 2 को 4 से भी multiply करना है और bracket का मतलब board mask के rule के according जब bracket हटता है तो multiply का symbol लगता है कहने का मतलब 2 into x 2 को x से multiply करना है बीच में symbol किसका है plus का 2 को 4 से multiply करना है और हमने यहां bracket को हटा दिया इस तरहें bracket हटाया जाता है most important है आप इसको ज्यान से समझे आप इसको ज्यान से समझे 2 को x से multiply किया 2 को 4 से multiply हम यहां करेंगे is equal to में 12 solve कर लेते हैं 2 को x से multiply किया 2x 4 2 जा 8 is equal to 12 सर यह तो बिल्कुल simple equation बन गई जैसा first question में था इसे तो हम solve कर ही लेगे कर लेते हैं 2x transposition कर दें 12 minus 8 सर यह minus 8 क्यों हुआ है मुझे बताना पड़ेगा क्या मुझे बताना पड़ेगा कि यह minus 8 क्यों हुआ है नहीं सर नहीं बताना पड़ेगा यह plus 8 इधर जाकर minus का 2x is equal to 12 minus 8 4 यह 2 multiply में उधर जाकर divide में 4 में 2 का divide करेंगे 2 सर x की value आ गई 2 तो हमारा answer आ गया x is equal to 2 सर यह तो बिल्कुल simple है हम तो इसे कर ही लेंगे चलिए d part करते हैं minus 4 bracket 2 plus x is equal to 8 यह question बहुत important है मैं यहां क्यों लेकर आया हूँ मैं इस minus की वज़े से लेकर आया हूँ यह जो minus है यह most important है बच्चे इसको अन देखा कर देते हैं और question गलत हो जाता है examiner आपके marks को अन देखा कर देगा तो यह बात ध्यान में रखें यह minus बहुत important है क्यों important है bracket open करने के लिए हम इस 4 का 2 के साथ तो multiply करेंगे ही इस minus का भी multiply होगा sir minus का multiply कैसे होगा तो आपको basic rule पता होगा कि minus को minus से multiply करते हैं मैं यहां एक note के रूप में बता देता हूँ minus को जब minus से multiply करते हैं तो symbol plus हो जाता है minus को जब plus से multiply करते हैं तो symbol minus हो जाता है plus को जब minus से multiply करते हैं तो symbol minus हो जाता है और plus को जब plus से multiply करते हैं तो symbol plus हो जाता है इस तरह समझ नहीं आता तो simple सा method याद रखें जब दो symbol same है तो हमेशा answer plus ही आएगा जब दो symbol same है तो plus जब दोनों symbol different है तो minus किसी भी तरीके से आप इसको याद रखें तो minus 4 का multiply 2 से plus ये plus ही रहेगा और minus 4 का multiply x से ये minus 4 को आपको भूलना नहीं है 4 के साथ minus को लेकर चलना है is equal to 8 4 का 2 से multiply किया 8 minus का minus 4 का x से multiply किया 4x plus minus minus बस ये चीज आपको ध्यान रखनी है यहाँ plus का plus था क्योंकि बाहर plus था लेकि यहाँ plus का minus हो चुका है क्योंकि बाहर minus है minus plus टकराएगा minus हो जाएगा minus plus minus तो minus को plus से multiply करेंगे minus ये चीज आप जरूर द्यान रखने is equal to 8 is equal to 8 ये minus 8 है इधर जाकर plus का 8 हो जाएगा आप कहोगे सर अभी तक तो आप ये वाली term उदर लेकर जा रहे थे second वाली term अब first वाली क्यों लेकर जा रहे हो ऐसा कोई logic नहीं है first second का कोई logic नहीं है मैं सिर्फ variable को एक तरफ रख रहा हूँ constant को दूसरी तरफ रख रहा हूँ यहाँ minus 4x रहेगा इस minus को बोलना नहीं है बच्चे इसको ले जाते हैं यहाँ only 4x लिख देते हैं minus को फिर रटा देते हैं ऐसा नहीं करना यह 8 यह वला 8 minus 8 इदरा के plus का 8 minus 4x is equal to 8 plus 8 16 सर अब क्या करें तो अब हमने बताया है minus 4x के multiply में इसको complete लेना है minus 4 x के multiply में है इदर जाकर divide में 16 divide by minus 4 4 का 16 में divide करेंगे 4 answer आएगा और minus का minus रह जाएगा क्योंकि नीचे minus है उपर plus है minus plus minus अगर उपर भी minus होता तो minus minus plus हो जाता लेकिन हमें इसको इस तरीके से करना है तो यह आपका second part complete है दो part मैंने इसके करवा दिये remaining part आपके लिए homework रहेगा चलिए question number 5th की और चलते sorry question number 3rd की और चलते हैं इस भी इसमें different नहीं है solve करना है a part मैं solve करवा देता हूँ आपको simple है a part है हमारे पास 4 is equal to 5p minus 2 यह तो same हम करके ही आए है 4 को 4 रखना है 5 का p से multiply होगा minus का minus रहेगा 5 का 2 से multiply होगा इसको solve कर लेते हैं 5p minus 5 to 10 sir अभी तक तो p यहाँ था इस बार यहाँ हो गया तो उससे फरक नहीं पड़ेगा equal है चाए इदर लिख दो चाए इदर लिख दो मैं आपके इस गाल पे थपड मारूं या इस गाल पे थपड मारूं कोई फरक नहीं पड़ेगा आपको दर्द उतना ही होगा तो वही बात यहाँ है यह माइनस 10 इदर आकर प्लस का 4 प्लस 10 is equal to 5p 4 प्लस 10 is equal to 5p 4 प्लस 10 हो जाएगा 14 is equal to 5p 5 इदर आकर डिवाइड में तो p की value हमारे आजाएगी 14 by 5 p की value की आजाएगी 14 by 5 यह आगया आपका answer question 3 का a part remaining parts आपके लिए homework रहेगा चलिए question 4 की और बढ़ते हैं question 4 है 2 part है इसके एक part मैं करवाँगा एक part आप करेंगे a और b part है मैं आपको b part करवा रहा हूँ question हमारे सामने है construct three equations starting with x is equal to minus 2 तो आपको इसको समझना है हमें यहाँ equations construct करने के लिए बोला है और हमें यहाँ इसका use करके उस equation को construct करना है x is equal to minus 2 का use करना है use करने से मतलब क्या है ऐसी equations बनानी है कि हमारा answer x is equal to minus 2 आना चाहिए यह जो final answer आ रहा है यह हमारा x is equal to minus 2 आना चाहिए और इस तरह की कुछ equations हमें construct करनी है तो बहुत बढ़िया question है आपकी creativity यहाँ देखी जाएगी कि आप कितना practical thinking से equation को construct कर सकते हैं जैसे equation मैं construct करता हूँ simple सी आप देखिए x plus 6 is equal to 4 x plus 6 is equal to 4 तो यह मैंने कैसे किया simple सा method है करने का x is equal to minus 2 आप कौनस वर लेके आना है आप लिखेंगे x is equal to minus 2 यह minus 2 यह x आप क्या करेंगे दोनों तरफ अपनी मर्जी से कुछ भी जोड़ दीजिए math में यह rule है equal है तो हम दोनों तरफ कुछ भी जोड़ सकते हैं कुछ भी घटा सकते हैं कुछ भी multiply कर सकते हैं और कुछ भी divide कर सकते हैं तो मैं क्या करता हूँ मैं दोनों तरफ 6 जोड़ देता हूँ by adding 6 बोथ साइड बोथ मतलब दोनों तरफ x plus 6 minus 2 plus 6 इसको solve करेंगे x plus 6 x plus 6 ही रहेगा is equal to minus 2 plus 6 तो 6 में से 2 गया 4 तो ये देखिए मैंने ये equation इस तरह कर्स्टर्ट की है आपको 3 equations construct करनी है कोई दिक्कत नहीं है कर देते हैं एक और कर देते हैं question 3 का b part चल रहे है x is equal to minus 2 है हमें एक equation construct करनी है मैं दोनों तरफ 3 से multiply कर देता हूँ मेरी मर्जी है कुछ मर्जी कर सकते है multiply by 3 both side both side आप 3 से multiply कर दीजिए 3 into x minus 2 into 3 3 को x से multiply किया 3x 3 को minus 2 से multiply किया minus 6 यह अपने आप में एक equation बन चुकी है 2 बन चुकी है तीसरी बनानी हमें यह second थी अब हम बनाते है third x is equal to minus 2 है मैं दोनों तरफ मैं दोनों तरफ 2 का divide कर देता हूँ x को 2 से divide किया both side divide by 2 minus 2 को 2 से divide किया x को 2 से divide किया x by 2 ही रहेगा minus 2 को 2 से divide किया minus 1 तो यह अपने आप में एक equation बन चुकी है इस तरह आपको 3 equations construct करनी थी इससे ज़्यादा भी आप construct कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल मैथड यह है यहां आपकी exercise 4.3 कंप्लीट होती है इसी कड़ी में exercise 4.4 को भी हम लेकर आ रहे हैं इसी वीडियो में